राहूल गांधी के दिगज नेता और लोग सभा में नेता प्रतिपक्ष राहूल गांधी ने अपने दिये गए सिखों पर बयान को लेकर एक सोशल मेडिया पोश्ट के जरिए सिख समाज से बड़ी अपील की है राहूल गांधी ने इसके लिए भारती जनता पार्टी को जिम्यदार ठाराया है राहूल गांधी की ओर से अमेरिका में सिखों पर दिये गए बयान को लेकर बीजेपी हमलावर दिखी है बीजपी की नेताओं ने इसे लेकर देश के कई राज्यों में राहूल गांदी के खिलाब मामला भी दर्च करवाया और जवर्दस्त प्रदर्शन भी किया इस बीज कॉंग्रेस नेता राहूल गांदी ने अमेरिका में दियगे अपने बयान को लेकर एक वीडियो सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर पोश्ट करते वे अपनी ओसे सफाई दी है लोग सभामी नेता प्रतपक्ष राहूल गांदी ने एक्स पर लिखा है कि भारती जनता पाटी अमेरिका में मेरे बयान के बारे में जूट पहला रही है मैं भारत और विदेश में रहने वाले हर सिख भाई बहन से पूछना चाहता हूं क्या मैंने जो कहा है उसमें कुछ गलत है या भारत ऐसा देश नहीं होना चाहिए जहां पर सिख और हर भारती है बिना किसी डर की अपने धर्म का पालन कर सके अपने बयान में पोश्ट को आगे लिखते वे राहूल गांदी ने पूछा कि बीजेपी हमेशा की तरह जूट का ही सहरा ले रही है वे मुझे चुप कराने के लिए बेताब है चोकि वे सच बरदाश्ट तो नहीं कर सकते लेकिन मैं हमेशा उन मुल्यों के लिए बोलूँगा जो भारत को पारिभाश्वित करते हैं विविता में हमारी एकता, समानता और प्रेम घौर तलबह की कॉंग्रेस सांसल बीते 10 सितंबर 2024 को अमेरिका के वाशिंग गटन डीसी में इंडियान ओवर सीच कॉंग्रेस के कारिक्रम में संबोधन के दोरान कहा की लडाई इस बात को लेकर है कि क्या किसी सिख को अपनी पगड़ी पहनने या भारत में घुर्दवारे जाने की अनुमती दी जाएगी यह सिर्फ सीखों के लिए नहीं बलकि सभी धर्मों के लिए है राहूल गांधी के इस बयान को लेकर कॉंग्रेस के कई निताओं ने शेयर किया और बीजेपी पर जवर्दस्थ हमला बोला कॉंग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया शुनेत में भी इस पोस्ट को शेयर करते वे बीजेपी पर करारा हमला बोला है आपको बता दे कि राहूल गांधी के अमेरिका के इसी बयान को लेकर बीजेपी लगातार प्रोटेश्ट कर रही थी और बीजेपी के कई स्थान सुदों की तरब से इस पर बयान भी दिया गया वहीं एक केंद्रिय राज्यमंत्री और बीजेपी के राज्य सवासांसर रवनीत सिंग बिट्टू ने तो राहूल गांधी को आतंक वादी तक करार दिया उन्होंने इसके लिए कड़ी कार्रवाई की मांग की थी हलाकि इस बयान को लेकर कॉंग्रिस खासा नाराज दिखाई थी यहां तक की कॉंग्रिस के बौस और अध्यक्ष मल्लिकारजुन खर्गे ने इस बयान को लेकर प्रदान मंत्री नरिंद्र मोधी को एक चुठी लिखी और उसमें इनोंने रवनीत सिंग बिच्चु के उपर कार्रवाई तक की बात की और लिखा कि आगे से कोई ऐसा ना कहे इसके लिए सक्त नियम होने चाहिए हलाकि इसको लेकर जेपी नड्डा की तरब से भी एक खत मल्लिकारजुन खर्गे को जवाब में लिखा गया आपको बता दे कि बीजेपी इस मामले को भुनाने के फिराक में थी लेकिन अब राहूल गांदी ने इस बयान को लेकर सफाई पेश कर दी है अब देखना दिल्चस्प हो जाता है कि बीजेपी और कॉंग्रस में इस बयान को लेकर किस तरीके से आगे राज़निती होती है और क्या इस बयान को बीजेपी भुनाने में इन चुनाओं में काम्याब भी हो जाएगी या फिर नहीं रहूल गांधी के इस सफाई को लेकर आपके क्या प्रतिक्रिया है उसे कॉमेंट बॉक्स में जरू लिखें ऐसी धेड़ सारी खबरों को देखने के लिए लाइव हिंदुस्तान को सब्सक्राइब करें